मेरे प्यारे उत्तराखंड वासियों, इस सरकार को आपने चुना, प्रचंड बहुमत दिया, मगर जब आपके बच्चे फॉर्म भरते हैं, अगर पाँच सौ रुपये का ड्राफ्ट भेजते हैं तो वो जाता है सरकार को। दस बच्चे पाँच हजार, सौ बच्चे पचास हजार, हजार बच्चे पाँच लाख, दस हजार बच्चे पचास लाख। सोच कर देखिए कि आपका पैसा कहाँ जा रहा है। क्या आपके बच्चे को नौकरी मिलती है? इम्तिहान नहीं होता, इम्तिहान होता है तब भी नौकरी नहीं मिल रही, और ये सब आपके सामने है। अब आपके प्राकृतिक संसाधन पर कब्जा करने वाली सरकार आपके घास पर भी कब्जा करने की तैयारी कर चुकी है। जो चीज मुफ्त में आपको मिलती है, जो ताजा घास आप अपने गाय भैंस अपने पशुओं को खिलाते हैं, अब वो घास ये सरकार कह रही है सस्ते में बेचेगी। मतलब आपके पशु को ताजा नहीं, ताजा नहीं और मुफ्त की घास नहीं मिलेगी, आपको लेनी पड़ेगी महंगी घास। मुझे बताइए, जब आप एक पैसा नहीं देते तो आप जितनी भी चाहते हैं घास काट लेते हैं। अब अगर आपको 10 किलो घास लेनी है तो 20 रुपए देने होंगे, और कल को ये बढ़ भी तो सकता है, क्योंकि सरकार अब कहेगी कि आपको नहीं है अधिकार कि आप घास काट सके, क्योंकि अब आएंगे इनके ठेकेदार जिनको दी जाएगी इनकी ठेकेदारी, वो काटेंगे घास और आपके भाजपा के नेताओं की खुलेंगी दुकानें जिसमें से बेचेंगे ये आपको घास। अब फैसला आपको करना है कि जो घसियारी योजना के नाम पे ये योजना लेके आए हैं, ये आपके हकों पर, आपके अधिकारों पर, आपके संसाधनों पर डाका डाल रही है ये सरकार। आंखें खोलिए, आवाज उठाइए और सवाल करिए सरकार से, क्योंकि ये देश आपका है, ये राज्य आपका है, ये संसाधन आपके हैं। जागो उत्तराखंड, जागो।